तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 10th class के non hindi का चैप्टर नंबर 4 पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है Balgobin bhagat। बड़ा ही अजीबोगरीब नाम है, सुनकर ऐसा लग रहा है कि बहुत ही ज़्यादा टफ होगा। Balgobin bhagat उतना इंटरेस्टिंग चैप्टर नहीं होगा। हो सकता है कि आप लोग ऐसा सोच रहे हो, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है। याद रखिएगा, ये चैप्टर एक रेखा चित्र है। रेखा चित्र को उर्दू में कह सकते हैं हम लोग खाका। मतलब किसी इंसान की पूरी ज़िंदगी लिख कर बता देना, जिससे पता चल जाए कि वो इंसान किस टाइप का इंसान था, उसकी शख्सियत यानी कि उसका व्यक्तित्व कैसा था। तो उस लिखे हुए को कहते हैं खाका, या फिर हिंदी में आप बोल सकते हैं रेखा चित्र। मतलब किसी इंसान की पूरी ज़िंदगी का स्केच खींच देना कहलाता है रेखा चित्र। रेखा चित्र को स्केच ही कहते हैं। मतलब इंसान के किसी एक इंसान की ज़िंदगी में जो एक घटना, बहुत सारी घटनाएं होती है, तो किसी एक घटना को उठाकर, किसी एक वाक़या को लिखकर, मतलब उसके ज़रिए ये बता देना कि उस इंसान का व्यक्तित्व कैसा था, किस टाइप का था वो इंसान, उसका आदतन कैसा था, वो, वो किस प्रकार सोचता था, किस तरह विचार करता था, उसकी पूरी व्यक्तित्व को बता देना एक घटना के ज़रिए, तो उस लिखे हुए को कहते हैं रेखा चित्र। मतलब पूरी ज़िंदगी की स्केच खींच दी जाती है, ठीक है। उसी तरह ये जो चैप्टर है, मतलब ये रेखा चित्र है, ये किसके ऊपर लिखा गया है, तो Balgobin bhagat के ऊपर लिखा गया है। लिखने वाले कौन है, Ramvriksh benipuri। याद रखिएगा, Balgobin bhagat नाम के इस चैप्टर के लेखक रचनाकार हैं Ramvriksh benipuri, जो कि Balgobin bhagat के ऊपर ये रेखा चित्र लिखे हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एकदम स्टार्टिंग से समझते हैं कि Balgobin bhagat किस टाइप के इंसान थे। इसमें थोड़ी हंसी भी है और थोड़ी आप बोल सकते हैं गम भी है, मतलब खुशी और गम लगा हुआ है, कभी खुशी और कभी गम वाला मोमेंट है। चलिए देख लेते हैं। हाथ में लेकर आप लोगों को मैं बुक पढ़ाऊंगी ताकि एक भी पॉइंट छूटे नहीं। देखिए, मैं आप लोगों को विश्वास दिलाती हूँ कि इस तरह अगर आप लोग पढ़ेंगे ना तो एक भी पॉइंट नहीं छूटेगा और हर एक क्वेश्चन, चाहे ऑब्जेक्टिव हो या फिर सब्जेक्टिव, आप 100% करेक्ट बना कर आएंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब अभी के अभी आप लोग वीडियो को शेयर कर दें जितना ज़्यादा हो सके। स्टार्ट करने से पहले अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं, दबा कर शेयर कर दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, उनका भी भला हो। और वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर अगर आप लोग नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को दबा लेना है ताकि मेरे रोज आने वाली ऑल वीडियो कॉल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। चलिए समझते हैं। Ramvriksh benipuri द्वारा रचित रेखा चित्र Balgobin bhagat धर्म के इस मर्म का उद्घाटन करता है कि धर्म पालन आडंबरों या फिर अनुष्ठा-, अनुष्ठानों के निर्वहन में नहीं, बल्कि आचरण की पवित्रता और शुद्धता में है। सिर्फ तिलक लगा लेने से, भगवा कलर का कपड़ा पहन लेने से या फिर टोपी कुर्ता पजामा पहन लेने से आप भगवान की प्राप्ति नहीं कर सकते हैं। अगर आपका आचरण पवित्र और शुद्ध है ना, तो भगवान को, खुदा को कहीं दूसरे जगह ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। भगवान खुदा आपके अंदर है। इसीलिए अगर आपको भगवान की प्राप्ति करनी है तो आप अपना आचरण पवित्र और शुद्ध बनाइए। आपका मन पवित्र और शुद्ध है तो फिर आपको खुदा या फिर भगवान को दूसरी जगह ढूंढने की ज़रूरत ही नहीं है। खुदा खुद आपके अंदर है, भगवान खुद आपके अंदर, आपके दिलों में वास करते हैं। अगर आपका दिल, मन, पूरा तन सब कुछ शुद्ध और पवित्र है तो ठीक है। आगे देखिए, नायक Balgobin bhagat गृहस्थ थे। अब चलिए स्टार्टिंग से हम लोग समझते हैं और पूरी कहानी, मतलब इसको कहानी की तरह समझते हैं, भले ही रेखा चित्र है लेकिन कहानी की तरह हम लोग समझेंगे। Balgobin bhagat मझ-, मझौले कद के गोरे चिट्टे आदमी थे। मैं लिख भी दी हूँ, जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा वो मैं लिख दूँगी और बाकी मैं लिखी भी हूँ। मझौले कद यानी कि ना ही ज़्यादा ये छोटे थे और ना ही बहुत ही ज़्यादा लंबे थे, मतलब मझौले कद के थे, मीडियम हाइट था इनका और गोरे चिट्टे आदमी थे। इनका रंग जो था वो गो-, गोरा था, साठ से ऊपर के ही होंगे। बाल पक गए थे एकदम सफ़ेद सफ़ेद। लंबी दाढ़ी या जटाजूट तो नहीं रखते थे, किंतु हमेशा उनका चेहरा सफ़ेद बालों से ही जगमग किए रहता। वो लंबी दाढ़ी या फिर जटाजूट वगैरह नहीं रखते थे, उनका जो चेहरा है ना उनके सफ़ेद बालों से ही जगमगाता रहता था। कपड़े बिल्कुल कम पहनते थे। कमर में एक लंगोटी मात्र, कमर में एक लंगोटी मात्र पहन लिया करते थे, याद रखिएगा, लंगोटी मात्र, ठीक है। और सिर, सिर में कबीर पंथियों की सी कनफटी टोपी, कनफटी टोपी पहन लिया करते थे। जब जाड़ा आता था यानी कि ठंडी का दिन आता था तो एक काली कमली ऊपर से ओढ़े रहते थे और कुछ नहीं। ठंडी के दिनों में वो क्या करते थे, काली कमली यानी कि काली कंबल ओढ़ लिया करते थे। मस्तक पर हमेशा चमकता हुआ रामनंदी चंदन जो नाक के एक छोर से ही औरतों के टीके की तरह शुरू होता था, वो रामनंदी चंदन लगाया करते थे, ठीक है। रामनंदी चंदन जो कि नाक के एक छोर से शुरू होता था, पूरा ऊपर तक जाता था। जिस तरह औरतें टीके लग, टीका लगाती है ना, उसी तरह वो भी लगाते थे पूरा चंदन। और लगाकर गले में तुलसी की जड़ों की एक बेडौल माला बांधे रहते थे और अपने गले में तुलसी की एक बेडौल माला बांधे रह, तुलसी की माला, ठीक है। ऊपर की तस्वीर से यह नहीं माना जाए कि Balgobin bhagat साधु थे, मतलब उनको देखकर ऐसा नहीं लगता था कि वो साधु थे, नहीं, बिल्कुल गृहस्थ, मतलब वो बिल्कुल गृहस्थ थे। उनकी गृहिणी की तो मुझे याद नहीं, उनके बेटे और पतोहू को तो मैंने देखा था। Ramvriksh benipuri जो लेखक है वो बोल रहे हैं कि Balgobin bhagat की गृहिणी की तो मुझे याद नहीं कि कैसे वो गृहस्थ थे, लेकिन उनके बेटे और पतोहू को मैंने देखा था। थोड़ी खेती बाड़ी भी थी, एक अच्छा साफ़ सुथरा मकान भी था, किंतु खेती बाड़ी करते परिवार रखते भी Balgobin bhagat साधु थे। मतलब खेती बाड़ी मतलब गृहस्थ का भी काम करते थे, परिवार भी रखते थे और Balgobin bhagat साधु भी थे, लेकिन देख कर नहीं लगता था कि वो साधु हैं। साधु की सब परिभाषाओं में खरे उतरने वाले कबीर को सब साहब मानते थे, उनके गीतों को गाते, उन्हीं के आदेशों पर चलते, कभी झूठ नहीं बोलते, खरा व्यवहार रखते, साधु की सब परिभाषाओं में खरे उतरने वाले थे Balgobin bhagat. जितना भी साधु का कर्म होता है, धर्म होता है, उस पर खरे उतरते थे और कबीर को ये साहब मानते थे। याद रखिएगा, Balgobin bhagat किसको साहब मानते थे? तो कबीर को साहब मानते थे, कबीर को साहब ये मानते थे। इम्पॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। और उन्हीं के गीतों को गाते थे Balgobin bhagat, कबीर की गीतों को ही गा, गाते थे और उन्हीं के आदर्शों पर चलते थे, कभी झूठ नहीं बोलते थे, एकदम खरा व्यवहार था, ठीक है। किसी से भी दो टुक बात करने में संकोच नहीं करते, ना किसी से खामखा झगड़ा मोल लेते, किसी की चीज़ नहीं छूते, ना बिना पूछे व्यवहार में लाते, मतलब किसी की चीज़ नहीं छूते थे। किसी अगर किसी का सामान है तो उसको नहीं छूते थे, अगर छूते भी थे तो पूछ कर। इस नियम को कभी-कभी इतनी बारीकी तक ले जाते कि लोगों को कौतूहल होता। कभी वह दूसरों के खेत में शौच के लिए भी नहीं बैठते। वह गृहस्थ, लेकिन उनकी सब चीज़ साहब की थी। वह गृहस्थ थे, Balgobin bhagat गृहस्थ थे, लेकिन सब चीज़ इनकी साहब की थी। जो कुछ खेत में पैदा होता सिर पर लाद कर पहले उसे साहब के दरबार में ले जाते। जो कुछ भी ये खेत में मतलब बोते थे और जो कुछ भी खेत से फसल निकलती थी उसको ये सिर पर लाद कर कहाँ लेकर जाते थे? कबीर के दरबार में, यानी कि साहब के दरबार में ले जाते, जो उनके घर से चार कोस दूर था। कबीर दास मतलब साहब का दरबार कितने कोस दूर था? तो चार कोस दूर था। तो चार कोस दूर सिर पर लाद कर ले जाते थे। वह दरबार में भेंट रूप में रख लिया जाता और प्रसाद रूप में जो उन्हें मिलता उसे घर लाते और उसी से गुजर चलाते थे। जो ये इनके खेत से फसल निकलता था वो सर पर लाद कर अपने साहब के दरबार में ले जाकर भेंट के रूप में ये रख दिया करते थे, दे देते थे और प्रसाद के रूप में जो भी Balgobin bhagat को मिलता था वो घर लाते थे और उसी से अपना गुजर चलाते थे, ठीक है, मतलब रोज़ी रोटी चलाते थे। इन सब के ऊपर मैं तो मुग्ध था उनके मधुर गान पर जो सदा सर्वदा ही सुनने को मिलते। कबीर के वे सीधे साधे पद जो उनके कंठ से निकलकर सजीव हो उठते। यहाँ पर जो है ना Ramvriksh benipuri Balgobin bhagat की संगीत की जो है ना बहुत ज़्यादा तारीफ़ किए हैं कि मतलब इनका मधुर गान जो सदा सर्वदा ही सुनने को मिलता था। कबीर के वो सीधे साधे, मतलब कबीर के ही ये क्या, कबीर के ही, कबीर दास के गीतों को ही गाते थे Balgobin bhagat. तो वही बोला जा रहा है कि कबीर के वे सीधे साधे पद जो है ना वो इनके कंठ से निकलकर सजीव हो उठते थे। मतलब ऐसा लगता था कि उन पद में जान आ गई हो, ठीक है। आषाढ़ की रिमझिम है, समूचा गांव खेतों में उतर पड़ा है। अब बात हो रही है आषाढ़ के समय की, ठीक है। आषाढ़ की रिमझिम है, समूचा गांव खेतों में उतर पड़ा है, कहीं हलचल रहे हैं, कहीं रोपानी हो रही है, धान के पानी भरे खेतों में बच्चे उछल रहे हैं, औरतें कलेवा लेकर मेड़ पर बैठी हैं, आसमान बादल से घिरा हुआ है, धूप का नाम नहीं है और ठंडी पुरवाई चल रही है। ऐसे ही समय आपके कानों में एक स्वर तरंग झंकार सी कर उठी। यह क्या है, यह कौन है, यह पूछना न पड़ेगा। Balgobin bhagat समूचा शरीर कीचड़ में लिथड़े हुए अपने खेत में रोपानी कर रहे हैं। उनकी अंगुली एक एक धान के पौधों को पंक्तिबद्ध खेतों में बिठा रही है। मतलब आषाढ़ का समय था, रिमझिम सी बारिश हो रही थी, ठीक है। समूचा गांव खेत में उतर पड़ा था, हलचल मच रहा था, कहीं रोपानी मतलब रोपनी हो रहा था, धान के खेत, धान के पानी भरी खेतों में बच्चे उछल रहे थे। औरतें जो है ना कलेवा मतलब बारह बजे का खाना लेकर बैठी हुई थी मेढ़ों पर, और धूप का नाम नहीं था, ठंडी पुरवाई हवाई, ठंडी पुरवाई चल रही थी, मतलब हवाएं चल रही थी। और ऐसे ही समय में कानों में एक स्वर तरंग झंकार सी कर उठी, मतलब एक बहुत ही मधुर जो स्वर है वो कानों में सुनाई दी। यह क्या है, यह कौन है, ये पूछना नहीं होगा, ये कौन है, तो Balgobin bhagat है। Balgobin bhagat समूचा शरीर कीचड़ में लिथड़े हुए वो अपने खेत में रोपानी कर रहे हैं। उनकी उंगली एक एक धान के पौधों को पंक्तिबद्ध खेतों में बिठा रही है, मतलब वो पंक्तिबद्ध एक कतार में जो है ना धान के पौधों को क्या कर रहे हैं, लगा रहे हैं खेत में। उनका कद एक एक मतलब बो रहे थे, उनका कद एक एक शब्द को संगीत के जीने पर चढ़ाकर कुछ को ऊपर स्वर्ग की ओर भेज रहा है और कुछ को इस पृथ्वी की मिट्टी पर खड़े लोगों के कानों की ओर। बच्चे खेलते हुए झूम उठते हैं, मेड़ पर खड़ी औरतों के होंठ कांप उठते हैं, वे गुनगुनाने लगती है। मतलब इतना मधुर आवाज़ में Balgobin bhagat गाते हैं ना कि सब चार माहौल ही एकदम सुनहरा हो जाता है। बच्चे जो है ना खेलते हुए झूम उठते हैं, मेड़ पर जो औरतें बैठी रहती है कलेवा लेकर उनके होंठ काँप उठते हैं, वो भी गुनगुनाने लगती है। हलवाहों के पैर ताल से उठने लगते हैं, जितने भी हल चलाने वाले लोग थे उन वो भी मतलब ऐसा लगता है कि डांस करने लगे, नाचने लगे। रोपानी करने वालों की उंगलियां एक अजीब क्रम से चलने लगती है, फटाफट काम होने लगता है। Balgobin bhagat का यह संगीत है या फिर जादू, पता नहीं ये संगीत है या फिर जादू, मतलब सब कुछ मतलब अद्भुत जैसा दिखने लगता है सब कुछ। मतलब जितने भी लोग रोपानी कर रहे थे उनका जो उंगली है अजीब क्रम से चलने लगा, एकदम फटाफट काम होने लगा। भादों की वह अंधेरी अधरतिया, अब भादों की बात हो रही है, ये तो किसकी बात हो गई, हाँ आषाढ़ की बात हुई, अब बात आ रही है भादों की। तो अभी थोड़ी ही देर पहले मूसलाधार वर्षा ख़त्म हुई, जो बहुत तेज़ बारिश होती है ना, तो बहुत तेज़ बारिश होकर अभी ख़त्म हुई है। बादलों की गरज बिजली की तड़प में आपने कुछ नहीं सुना हो, किंतु अब झिल्ली को झनकार या दादुरों की टर टर Balgobin bhagat के संगीत को अपने कोलाहल में डुबो नहीं सकते। उनकी खंजड़ी डिमक डिमक बज रही है और वे गा रहे हैं, गोदी में पियवा चमके चमक उठे सखिया चिहुक उठे ना। ठीक है, इस तरह का गाना है। मतलब बारिश ख़त्म हो गई थी और उसके बाद से बिजली की तड़प में आपने कुछ नहीं सुना हो, मतलब बादलों की गरज बिजली की तरफ रुक गई थी, जो झिंगुर बोलते हैं, ठीक है, और दादुरों की टर टर की आवाज़ अब वो Balgobin bhagat के संगीत को डुबो नहीं सकते हैं। मतलब अब जो, जो सुनाई दे रहा था वो Balgobin bhagat का संगीत सुनाई दे रहा था। चारों तरफ पूरा गांव गूंज उठा था। उनकी खजड़ी डिमक डिमक कर बज रही थी, वे गा रहे हैं क्या, तो गोदी में पियवा चमक उठे सखिया चिहुक उठे ना। हाँ पिया तो गोद में ही है, किंतु वह समझती है वह अकेली है, चमक उठती है, चिहुक उठती है। उसी भरे बादलों वाले भादों की आधी रात में उनका यह गाना अंधेरे में अकस्मात कौंध उठने वाली बिजली की तरह किसने किसे न चौंका देता। मतलब इतना रात को वो गाना जो है गाते थे और सभी लोग जो है ना अचानक चौंक उठते थे कि इतना रात को कौन गाना गाने लगा। अरे अब सारा संसार निस्तब्धता में सोया है, Balgobin bhagat का संगीत जाग रहा है, जगा रहा है, तेरी गठरी में लगा चोर मुसाफिर जाग जरा। ठीक है, मतलब तेरी गठरी में लगा चोर मुसाफिर जाग जरा, मतलब सभी लोग जो है ना सो रहे हैं और Balgobin bhagat अपने संगीत से लोगों को जगा रहे हैं, जाग रहे हैं वो भी उतनी रात को। कार्तिक आया, भादो चला गया, कार्तिक आया, कार्तिक आया नहीं कि Balgobin bhagat की प्रभातियाँ शुरू हुई जो फागुन तक चला करती थी। Balgobin bhagat की जो प्रभातियाँ हैं वो फागुन तक चला करती थी, याद रखिएगा। इन दोनों वह सवेरे ही उठ जाते थे, न जाने किस वक्त जगकर वह नदी स्नान को जाते, गांव से दो मील दूर। मतलब जब ये सुबह में उठते थे ना, किसी को भी नहीं पता चलता था कि ये कब उठते थे, बहुत ही सुबह में उठ जाया करते थे और गांव से दो मील दूर नदी स्नान करने के लिए जाते थे। कितना मील दूर? दो मील दूर स्नान करने के लिए जाते थे, ठीक है। वहाँ से नहा धोकर लौटते और गांव के बाहर ही पोखरे के ऊंचे भिंडे पर अपनी खजड़ी लेकर बैठ जाते। नहा धोकर लौटते और गांव के बाहर जो पोखरे की ऊंची भिंडे होती है, पोखरा के साइड में जो मिट्टी का ऊंचा भिंडा होता है, ठीक है, वहाँ पर बैठकर खंजड़ी लेकर बैठ जाते थे और अपने गाने टेरने लगते थे, मतलब कि खंजड़ी बजाते और गाना गाते थे, ठीक है। मैं शुरू से ही देर तक सोने वाला हूँ, किंतु एक दिन माघ की उस दांत किटकिटाने वाली भोर में भी उनका संगीत मुझे पोखरे पर ले गया था। यहाँ पर लेखक बोल रहे हैं कि मैं शुरू से ही देर तक सोने वाला व्यक्ति हूँ, लेकिन एक दिन माघ की उस दांत किटकिटाने वाली भोर में, दांत किटकिट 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 बहुत ज़्यादा तेज़ ठंडी लगती है ना, उस माघ की दांत किटकिटाने वाली भोर में भी संग, मतलब उनका संगीत, Balgobin bhagat का संगीत जो है ना मुझे पोखरे पर ले गया था। मतलब उतना ठंडा में भी Balgobin bhagat क्या कर रहे थे, पोखरे के उस ऊंचे भिंडे पर बैठकर गाना गा रहे थे। और उतना भोर में मैं जग गया, मैं देखा कि इतना दांत किटकिटाने वाली ठंडी है और इसमें कौन गाना गा रहा है, और इतना मधुर और सुंदर संगीत कि मैं खींचता चला गया Balgobin bhagat की ओर और मैं उस पोखरे तक पहुंच गया। मतलब मुझको भी वो उनका जो संगीत है वो खींच ले आया, उतने ही दांत किटकिटाने वाली ठंडी में भी, ठीक है। अभी आसमान के तारों के दीपक बुझे नहीं थे, हाँ पूरब में लोही लग गई थी जिसकी लालिमा को शुक्र तारा और बढ़ा रहा था। खेत, बगीचा, घर, सब कुछ, सब पर कुहासा कुहासा सा छा रहा था। सारा वातावरण अजीब रहस्य से आवृत मालूम पड़ता था। उस रहस्यमय वातावरण में एक कुश की चटाई पर पूरब मुँह काली कमली ओढ़े Balgobin bhagat अपनी खजड़ी लिए बैठते थे, ठीक है। उतनी मतलब पूरा चारों तरफ क्या बोला जाता है उसको, कुहासा, ठीक है। कुहासा होने के बावजूद भी रहस्यमयी वातावरण में एक कुश की चटाई पर, किसकी चटाई पर, कुश की चटाई पर पूरब मुंह करके काली कमली यानी कि काली कंबल ओढ़े Balgobin bhagat अपनी खंजड़ी लिए बैठे थे। उनके मुंह से शब्दों का तांता लगा था, उनकी उंगलियां खंजड़ी पर लगातार चल रही थी, मतलब खंजड़ी बजा रहे थे। गाते गाते इतने मस्त हो जाते, इतने सुरूर में आ जाते, उत्तेजित हो उठते थे मतलब उत्तेजित हो उठते कि मालूम होता कि अब खड़े हो जाएंगे। कमली तो बार बार सिर से नीचे सरक जाती। मैं जाड़े से कपकपा रहा था, किंतु तारे की छाँव में भी उनके मस्तक के श्रम बिंदु जब जब तब चमक ही पड़ते। मतलब वो अपने संगीत में इतना मग्न हो जाते थे ना कि उनके सर से जो काली कमली है वो बार बार सरक कर गिर जाती थी और उनको पता भी नहीं चलता था। वो ऐसा लग रहा था कि इतना ज़्यादा मग्न हो गए कि अब खड़े होकर नाचना भी स्टार्ट कर देंगे। गर्मियों में उनकी संज्ञा उमस भरी शाम को भी शीतल कर देती थी। अब बात आ रही है गर्मी की। गर्मियों में भी उनका जो गाना है, उनकी संगीत, वो उमस भरी शाम को भी शीतल कर देती थी। अपने घर के आंगन में वे आस, आसन जमा बैठते और गांव के उनके कुछ प्रेमी भी जुट जाते थे। अपने घर के आंगन में वे आसन जमा बैठते थे और गांव के उनके कुछ प्रेमी भी जुट जाते। खंजड़ियों और कर, करतालों की भरमार हो जाती। एक पद Balgobin bhagat कह जाते, उनकी प्रेमी मंडली उसी उसे दोहराती तिहराती थी। मतलब गाना गाते थे Balgobin bhagat, जो लाइन गाते थे उसके पीछे पीछे जितने भी उनके प्रेमी मंड जितने भी लोग बैठे थे वो दोहराते तिहराते थे। ठीक है, ऐसे होता है ना कि आगे आगे मैं गाता हूँ, पीछे पीछे तुम लोग गाना। ठीक, धीरे धीरे स्वर ऊंचा होने लगता, एक निश्चित ताल, एक निश्चित गति से, मतलब एक निश्चित ताल, सुर ताल वगैरह मिलाकर गाते थे और उस ताल स्वर के चढ़ाव के साथ श्रोताओं के मन भी ऊपर उठने लगते थे। धीरे धीरे मन तन पर हावी हो जाता था। धीरे धीरे जो मन है वो तन पर हावी होने लगता था। होते होते एक क्षण ऐसा आता कि बीच में खजड़ी लिए Balgobin bhagat नाच रहे हैं और उनके साथ ही सबके तन और मन नृत्यशील हो उठे हैं। सारा आंगन नृत्य और संगीत से ओत-प्रोत है। मतलब ऐसा होता था ना कि ये सुर ताल इतना आगे तक चला जाता कि उनका, उन लोगों का, जितने भी प्रेमी मंडली में लोग रहते थे, Balgobin bhagat थे, उनका मन जो है ना तन पर हावी हो जाता था। और ऐसे एक क्षण आता था कि खंजड़ी लिए हुए बालगोली Balgobin bhagat क्या कर रहे हैं, नाचना स्टार्ट कर देते थे और उनके जितने भी लोग वहाँ पर बैठे रहते थे उनका भी तन और मन जो है नृत्यशील हो उठता था, वो भी नाचने लगते थे। Balgobin bhagat की संगीत साधना का चरम उत्कर्ष उस दिन देखा गया जिस दिन उनका बेटा मर गया। Balgobin bhagat की संगीत साधना का चरम उत्कर्ष उस दिन कब देखा गया, जब उनके बेटे की मृत्यु हो गई। इकलौता बेटा था वह, सुस्त और बो, बोधा सा था, मतलब ज़्यादा बुद्धिमान नहीं था, बोधा टाइप का होता है ना, उस तरह उनका बेटा था। किंतु इसी कारण Balgobin bhagat उसे और भी मानते थे। Balgobin bhagat का बेटा भले ही सुस्त और बोधा था, लेकिन इसी कारण Balgobin bhagat अपने बेटे को और भी ज़्यादा मानते थे। Balgobin bhagat का मानना था कि ऐसे आदमियों पर ही ज़्यादा नज़र रखनी चाहिए या प्यार करना चाहिए, क्योंकि ये निगरानी और मोहब्बत के ज़्यादा हकदार होते हैं। Balgobin bhagat का मानना था कि जो सुस्त और बोधे व्यक्ति होते हैं ना, उन्हीं को ज़्यादा प्यार करना चाहिए, ज़्यादा मानना चाहिए, क्योंकि ये निगरानी और मोहब्बत के काबिल होते हैं, हकदार होते हैं। बड़ी साध से उसकी शादी कराई थी। Balgobin bhagat अपने बेटे की बड़ी साध, बड़ी शौक से शादी कराई थी। पतोहू बड़ी ही सुभग और सुशील मिली थी। मतलब Balgobin bhagat की जो पतोह मिली थी बहुत ही ज़्यादा सुशील थी। घर की पूरी प्रबंधिका बनकर भगत को बहुत कुछ दुनियादारी से निवृत्त कर दिया था उसने। उनका बेटा बीमार है, इसकी खबर रखने की लोगों को कहाँ फुर्सत, किंतु मौत तो अपनी ओर सबका ध्यान खींचकर ही रहती है। सबने सुना Balgobin bhagat का बेटा मर गया। Balgobin bhagat का बेटा जब बीमार था तो लोगों के पास इतनी फुर्सत ही नहीं थी कि वो इस खबर को सुन सके। लेकिन जो मौत की खबर होती है ना, मौत की खबर वो सबका ध्यान खींच कर ही रहती है। जब पता चलता है कि अरे उसकी मौत हो गई तो सबका ध्यान उधर ही खींचा चला जाता है, ठीक है ना। तो सब लोगों ने सुना कि Balgobin bhagat का बेटा मर गया है, तब सबका ध्यान खींचा चला आया। कौतूहलवश उनके घर गया, देखकर दंग रह गया। बेटे को आंगन में एक चटाई पर लिटाकर एक सफ़ेद कपड़े से ढाक रखा है। वह कुछ फूल तो हमेशा ही रोपते रहते, उन फूलों उन फूलों में से कुछ तोड़कर उस पर बिखरा है और फूल और तुल, तुलसी दल भी है। सिरहाने एक चिराग जल रहा है और उसके सामने ज़मीन पर ही आसन जमाए गीत गाए चले जा रहे हैं। कौन गीत गाए जा रहे हैं? तो Balgobin bhagat. वही पुराना स्वर, वही पुरानी तल्लीनता। घर में पतोहू रो रही है, जिसके जिसे गांव की स्त्रियां चुप कराने की कोशिश कर रही हैं। घर में उनकी जो पतोह थी वो रो रही है, जिसे गांव की जितनी भी स्त्रियां थी, औरतें थी, वो चुप कराने की कोशिश में लगी हुई हैं, ठीक है। किंतु Balgobin bhagat गाए जा रहे हैं, गाए जा रहे हैं। हाँ, गाते गाते कभी कभी पतोहू के नज़दीक भी जाते और उसे रोने के बदले उत्सव मनाने को कहते। गाते गाते Balgobin bhagat कभी कभी अपने पतोह के पास जाते थे और बोलते थे कि रो मत, ये तो उस उत्सव मनाने का समय है, उत्सव मनाओ, ठीक है। आत्मा परमात्मा के पास चली गई, विर विरहणी अपने प्रेम से जा मिली, भला इससे बढ़कर आनंद की कौन बात। मैं कभी कभी सोचता यह पागल तो नहीं हो गए, किंतु नहीं, वह जो कुछ कर रहे थे उसमें उनका विश्वास बोल रहा था, वह चरम विश्वास जो हमेशा ही मृत्यु पर विजयी होता आया है। लेखक बोल रहे हैं कि मुझे लग रहा था कि Balgobin bhagat पागल तो नहीं हो गए, लेकिन ऐसा नहीं था। उनका अपने धर्म, अपने कर्म पर विश्वास था, उनका विश्वास बोल रहा था। वो गा, गाए जा रहे थे खजड़ी लेकर, वही पुराना वाला स्वर था, गाए जा रहे थे और गाते गाते अपने पतू से पतोह से जाकर बोलते थे कि देखो ये रोने धोने का समय नहीं है, ये उत्सव मनाने का समय है, क्योंकि आत्मा जो है ना अपने परमात्मा से मिल गई है, इसलिए रो मत, उत्सव मनाओ उत्सव। बेटे की क्रियाकर्म में तुल नहीं किया, पतोहू से ही आग दिलाई उसकी, अपने पतोह से ही आग, जो अंतिम संस्कार होता है, जो भी कुछ मतलब अपने पतोह से ही करवाए थे। किंतु जो किंतु ज्यों ही श्राद्ध की अवधि पूरी हो गई, पतोहू के भाई को बुलाकर उसके साथ कर दिया, यह आदेश देते हुए कि इसकी दूसरी शादी करा देना। जैसे ही श्राद्ध की अवधि समय पूरा हो गया तो अपने पतोह के भाई को बुलाए Balgobin bhagat और बोले कि जाओ इसको लेकर अपने घर और इसकी दूसरी शादी करा देना। इधर पतोही पतोहू जो है ना रो रो कर कहती, मैं चली जाऊंगी तो बुढ़ापे में कौन आपके लिए भोजन बनाएगा, बीमार पड़े तो कौन एक चुल्लू पानी भी देगा, मैं पैर पड़ती हूँ, मुझे अपने चरणों से अलग नहीं कीजिए। लेकिन भगत का निर्णय अटल था। मतलब ये बोल अपने पतोह के भाई को बुलाकर बोल दिए कि जाओ इसकी दूसरी शादी करा देना, अपने घर लेकर जाओ। तो इनकी पतोहू जो है ना, पतोह रो रो कर बोल रही थी कि नहीं, आप मुझे ना अपने आप से अलग नहीं कीजिए, आप बुढ़ा अब आपका बुढ़ापा आ गया है, आपका भोजन कौन बनाएगा, ठीक है, बीमार पड़ेंगे तो चुल्लू भर पानी आपको कौन देगा, मैं पैर पड़ती हूँ आपको, मुझे मत भेजिए, अपने आप से अलग नहीं कीजिए, ठीक है, अपने चरणों से अलग नहीं कीजिए। लेकिन Balgobin bhagat का जो निर्णय था वो अटल था। वो बोल दिए थे कि एक बार लेकर जाओ, इसकी दूसरी शादी करा दो, मतलब होगा, वही काम होगा। ये निर्णय जो था वो अटल था, टलने वाला नहीं था। तू जा, नहीं तो मैं ही इस घर को छोड़कर चल चल दूंगा। यह थी उनकी आखिरी दलील और इस दलील के आगे बेचारी क्या, बेचारी की क्या चलती। मतलब ये आखिरी दलील दलील दे दिए थे कि तू जा, नहीं तो मैं इस घर को छोड़कर चल दूंगा, इसलिए तू जा। अब बेचारी उनकी पतोह क्या कर सकती थी, आखिर में मजबूरन उसे घर छोड़कर जाना ही पड़ा। अब बेचारे Balgobin bhagat अपने घर में अकेले बच गए थे, कोई नहीं था। सोचिए बीमार होगा, अगर Balgobin bhagat बीमार होते हैं तो उनका क्या हाल होगा, घर में खाना बनाने वाला कोई भी नहीं था, ये अकेले अपने घर में थे। Balgobin bhagat की मौत उन्हीं के अनुरूप हुई। वह हर वर्ष गंगा स्नान करने जाते थे। स्नान पर उतनी आस्था नहीं रखते जितना संत समागम और लोक दर्शन पर। पैदल ही जाते थे वो स्नान करने। करीब तीस कोस पर गंगा थी। कितने कोस पर? तीस कोस दूरी पर क्या थी? गंगा थी, ठीक है। और तीस कोस पैदल वो चलकर जाते थे। साधु को संबल लेने का क्या हक, और गृहस्थ किसी से भिक्षा क्यों मांगे, अतः घर से खाकर चलते तो फिर घर पर ही लौटकर खाते। तीस कोस दूर पैदल चलकर ये जाते थे गंगा स्नान करने के लिए, और रास्ते में किसी से भी कुछ मांग कर नहीं खाते थे, क्योंकि गृहस्थ किसी से भिक्षा क्यों मांगे, ये किसी से भी भिक्षा मांग कर नहीं खाते थे। अतः घर से ही ये खाकर चलते थे और फिर वापस लौटने के बाद घर पर ही आकर खाते थे। रास्ते भर खजड़ी बजाते गाते, जहाँ प्यास लगी पानी पी लेते। चार पाँच दिन आने जाने में लगते थे, चार पाँच दिन लग जाता था आने जाने में, और चार पाँच दिन ये भूखे रहते थे, ठीक है। प्यास लगती तो पानी पी लेते और गाते बजाते चलते थे, ठीक है। किंतु इस लंबे उपवास में भी वह वही मस्ती, इतना लंबा उपवास रखते थे, चार पाँच दिन का कुछ नहीं खाते थे, लेकिन फिर भी वही मस्ती। अब बुढ़ापा आ गया था किंतु टेक वही जवानी वाली, मतलब बुढ़ापा आ गया था फिर भी जवानी वाली जो उत्साह होती है ना वो थी। इस बार लौटे तो तबीयत कुछ सुस्त थी। इस बार जब गए थे गंगा स्नान के लिए और वापस लौटे तो इनकी तबीयत जो है ना कुछ सुस्त थी, मतलब इनकी तबीयत थोड़ी ख़राब हो गई थी। खाने पीने के बाद भी तबीयत नहीं सुधरी, थोड़ा बुखार आने लगा, किंतु नेम व्रत तो छोड़ने वाले नहीं थे। नेम व्रत भी ये रखते थे, व्रत होता है ना जैसे उपवास, तो ये छोड़ने वाले नहीं थे। वही दोनों जून गीत, स्नान ध्यान, खेती बाड़ी देखना, दिन दिन छीजने लगे। लोगों ने नहाने धोने से मना किया, आराम करने को कहा, किंतु हंसकर टाल दिया करते थे। उस दिन भी संध्या में गीत गाए, उस दिन भी ये संध्या में यानी कि शाम के समय गीत गाए, किंतु मालूम होता जैसे धागा टूट गया हो। ऐसा मालूम हो रहा था जैसे कि धागा टूट गया हो। किसका? तो खजड़ी का, माला का एक एक दाना बिखरा हुआ हो। भोर में लोगों ने गीत नहीं सुना, जाकर देखा तो Balgobin bhagat नहीं रहे, सिर्फ उनका पंजर पड़ा है। संध्या में, शाम के समय में वो गीत गाए थे, किंतु मालूम होता ऐसा जैसे कि धागा टूट गया हो, माला का एक एक दाना बिखर गया हो। वो जो माला पहनते थे तुलसी की, वो ऐसा लग रहा था कि माला का एक एक दाना बिखर गया हो। भोर में लोगों ने उनकी गीत नहीं सुनी, उनका गीत सुनाई नहीं दिया। जाकर लोगों ने देखा तो Balgobin bhagat नहीं रहे, सिर्फ उनका पंजर पड़ा हुआ था। हर रोज़ ये गीत गाते थे भोर में, लेकिन जब उस दिन ये भोर में गीत नहीं गाए, लोगों ने जाकर देखा तो वो Balgobin bhagat नहीं रहे थे, इंतकाल कर गए थे, मतलब कि इनकी मृत्यु हो गई थी। तो यहीं पर आप लोगों का ये जो रेखा चित्र है कंप्लीट हो जाता है। हर एक एक पॉइंट जो कि आप लोगों के बुक में लिखा गया था, पढ़ पढ़ के मैं आप लोगों को अर्थ बता दी, हिंदी एक्सप्लेनेशन में आप लोगों को कर दी। एक भी क्वेश्चन अगर इस चैप्टर से पूछे तो छोड़कर आप लोगों को नहीं आना है, हंड्रेड परसेंट करेक्ट सही सही बना कर आना है। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में लिख कर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूँ। ठीक है, बाकी जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आ गई है। उसके साथ साथ वीडियो को शेयर कर दे अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास। अभी तक आप लोग शेयर नहीं किए हैं तो फटाफट शेयर कर दे ताकि सभी लोगों का भला हो। और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरे रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।